Hello friends, welcome back to my YouTube channel Knowledge Gainer. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ टॉपिक Chandrayan-3, जो कि एक हमारे लिए काफ़ी गौरव का जो बात है। हम लोग फ़ख्र से हमारा जो सर है ऊंचा हो जाता है जब हम लोग हमारे हिंदुस्तान का बात आता है। तो उसी के आधार पर मैंने ये मॉक टेस्ट या आप कह सकते हैं MCQ based questions जो भी कह सकते हैं वो मैंने प्रिपेयर किया हुआ है। तो आप लोग प्लीज़ दिल से इसको लर्न कीजिएगा, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा सेशन। और दोस्तों इस सेशन में टोटल 20 क्वेश्चंस रहेंगे जो कि MCQ based रहेंगे। तो I hope आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आइए देखते हैं question number 1, who is the project director of mission Chandrayaan-3? अर्थात मिशन Chandrayan-3 के परियोजना निर्देशक कौन है? आइए देखते हैं इसके options. A S Somanath, B G Madhavan, C P Veeramuthuvel या डी के सिवान। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी पी वीरामुथुवेल। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। Question number 2, when was the mission Chandrayaan-3 launched? अर्थात मिशन Chandrayan-3 कब लॉन्च किया गया? आपके ऑप्शंस हैं A 15 July 2023, B 14 July 2023, C 13 July 2023 या डी 12 जुलाई 2023। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 14 जुलाई 2023। और याद रखिएगा Chandrayan-3 जो कि इसरो का तीसरा चंद्रमा मिशन है और ये Chandrayan-2 का फॉलोअप है। और Chandrayan-3 का मुख्य उद्देश्य है चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग कराना और वहाँ पे रोवर को भेजना, जिससे कि साउथ पोल के जितने भी मतलब चीज़ें हैं उसको एक्सप्लोर करना या उसके विषय में जानकारी हासिल करना ही मेन उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। Who is known as the rocket woman of India? अर्थात भारत की रॉकेट महिला के नाम से किसे जाना जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A Anita Srivastava, B Hema Surya, C Ritu Karidhal या डी निशा पुनिया। याद रखिएगा रितु करिधल यानी कि डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव को भारत की पहली रॉकेट महिला के नाम से जाना जाता है। उन्होंने ही Chandrayan-3 का मिशन जो था उसको लीड किया था। चलिए देखते हैं question number 4, what is the full form of ISRO? अर्थात इसरो का संपूर्ण रूप क्या है? आपके ऑप्शंस हैं A Indian Special Research Organisation, B Indian States Research Organisation, C Indian Space Research Organisation या D Indian School Research Organisation.
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option C Indian Space Research Organisation. चलिए देखते हैं question number 5, from which place mission Chandrayaan-3 has been launched? अर्थात मिशन Chandrayan-3 किस स्थान से लॉन्च किया गया? आपके ऑप्शंस हैं A Bengaluru space centre, B Vikram Sarabhai space centre, C doctor Abdul Kalam island space centre या D Satish Dhawan space centre. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option D Satish Dhawan space centre. और याद रखिएगा, हमारे इंडिया में कुल 3 रॉकेट लॉन्चिंग साइट्स हैं। एक हो गया विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो कि थिरुवनंतपुरम में है, दूसरा सतीश धवन स्पेस सेंटर जो कि Sti Harikota यानी कि आंध्र प्रदेश में है, और तीसरा doctor Abdul Kalam island space centre जो कि उड़ीसा में है। तो जो Chandrayan-3 जो था वो Sti Harikota से लॉन्च किया गया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। आइए देखते हैं question number 6, what is the total budget of mission Chandrayaan-3? अर्थात मिशन Chandrayan-3 का कुल बजट कितना है? आपके ऑप्शंस हैं A 78 crore, B 720 crore, C 615 crore या डी 602 करोड़। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 615 करोड़। और याद रखिएगा, चंद्रयान जो मिशन था, जो पहले अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुल हुए थे हम लोग, उस मिशन का लागत था 386 करोड़। और Chandrayan-2 जो कि हम लोग बोल सकते हैं बहुत हद तक कि ये सक्सेसफुल रहा था, इसका लैंडिंग के वजह से, सॉफ्ट लैंडिंग ना होने के कारण ये हमारा जो मिशन था वो कम्युनिकेशन गैप हो गया था विक्रम लैंडर से। तो उस मिशन का लागत था 978 करोड़, याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। Mission Chandrayaan-3 will land on which part of the moon? अर्थात मिशन Chandrayan-3 चंद्रमा के किस भाग पर उतारा जाएगा? आपके ऑप्शंस हैं A north pole, B west pole, C south pole या डी सेंटर ऑफ मून। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी साउथ पोल। चलिए देखते हैं question number 8, when was ISRO established? अर्थात इसरो की स्थापना कब हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं A 15 August 1959, B 15 August 1969, C 19 August 1975 या डी 19 अगस्त 1985।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 15 अगस्त 1969। चलिए देखते हैं question number 9, name the launching rocket of mission Chandrayaan-3। अर्थात मिशन Chandrayan-3 के लॉन्चिंग रॉकेट का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं A PSLV, B LVM3, C SSLV या डी PQLV। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी LVM3। Hello दोस्तों, ये जो नोट्स दिया है मैंने ये काफ़ी इंपॉर्टेंट्स हैं, आप लोग प्लीज़ स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। Where is the headquarters of ISRO located? अर्थात इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं A Noida, B New Delhi, C Bengaluru या डी तमिलनाडु। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option C Bengaluru. Hello friends, अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह के नॉलेजेबल कंटेंट्स मैं आपके लिए लाता रहूं। चलिए देखते हैं question number 11, name the main rocket engine for Chandrayaan-3। अर्थात Chandrayan-3 के मुख्य रॉकेट इंजन का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं A CE-12 cryogenic engine, B CE-16 cryogenic engine, option C CE-18 cryogenic engine या option D CE-20 cryogenic engine. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option D CE-20 cryogenic engine. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। Name the organisation who launched Chandrayaan-3 recently. अर्थात उस संगठन का नाम बताइए जिसने हाल ही में Chandrayan-3 का लॉन्च किया। आपके ऑप्शंस हैं A NASA, B ISRO, C JAXA या डी ईसा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी इसरो। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। Who is the mission director of Chandrayaan-3? अर्थात Chandrayan-3 के मिशन निर्देशक कौन है? आपके ऑप्शंस हैं A K Sivan, B S Mohana Kumar, C S Somanath या डी राधा देवी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option B S Mohana Kumar. Hello friends, अगर आप लोग इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इस तरह के नॉलेजेबल कंटेंट्स आपके लिए लाता रहूं। चलिए देखते हैं question number 14, mission Chandrayaan-3 of India is which number of moon mission? आपकी ऑप्शंस हैं A fourth, B third, C second या डी सिक्स्थ।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option B third. Hello friends, ये जो क्वेश्चंस दिए हैं मैंने ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो कि रिसेंटली जो Chandrayan-3 लॉन्च हुआ था उसके बेसिस पर है, तो प्लीज़ इग्नोर ना करें और कंप्लीट देखें और प्लीज़ नोट्स बनाकर स्टडी करें। आइए देखते हैं question number 15, what is the name of the lander of mission Chandrayaan-3? अर्थात मिशन Chandrayan-3 के लैंडर का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं A Rohini, B Kalam, C Vikram या डी सिवान। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी विक्रम। और याद रखिएगा ये जो विक्रम जो लैंडर का नाम रखा गया है ये हमारे भारत के पहले जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन जो बोल सकते हैं इसरो के विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है, याद रखिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 16 की ओर, what is the theme of mission Chandrayaan-3? अर्थात मिशन Chandrayan-3 की थीम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं A science of the moon, B science of the earth, C science of the space या D science of the rocket. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option A science of the moon. आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 17 की ओर, when was ISRO launched first moon mission? अर्थात इसरो ने पहला चंद्रमा मिशन कब लॉन्च किया था? आपके ऑप्शंस हैं A 22 July 2008, B 22 September 2008, C 22 October 2008 या डी 22 दिसंबर 2008। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 22 अक्टूबर 2008। और याद रखिएगा ये मिशन जो था 386 करोड़ में बनाया गया था और ये जो मिशन था ये पहले अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुल रहा था। और इस मिशन के दौरान उस वक्त के चेयरमैन थे इसरो के जी माधवन, याद रखिएगा। हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह के नॉलेजेबल Contents मैं आपके लिए लाता रहूँ। चलिए देखते हैं question number 18, how many countries already went to south pole of the moon? अर्थात कितने देश पहले ही चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर जा चुके हैं? आपके ऑप्शंस हैं A 4, B 3, C 2 या डी 0। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी 0। अर्थात अगर इस मिशन में भारत सफलता हासिल करता है तो भारत ही ऐसा पहला देश होगा जो कि दक्षिणी ध्रुव यानी कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की सतह पर जाने वाला पहला देश होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। Who was known as the father of Indian nuclear programme, अर्थात भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? आपके ऑप्शन हैं A Vikram Sarabhai, B Homi J Bhabha, C APJ Abdul Kalam या D none of the above. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी Homi J Bhabha. और याद रखिएगा उनके नाम पर ही हमारा जो एटॉमिक रिसर्च सेंटर है BARC यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो नाम है वो रखा गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग याद रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं इस सेशन के अंतिम क्वेश्चन की ओर। Question number 20, which space agency is the oldest agency in the world, अर्थात कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी विश्व की सबसे पुरानी एजेंसी है? आपके ऑप्शंस हैं A ISRO, B NASA, C ESA या डी आसा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option B NASA. Hello friends, ये जो क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I hope आप लोग को ये क्वेश्चंस, ये सेशंस अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप लोगों ने अभी भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं इस तरह के नॉलेजेबल कंटेंट्स फ्यूचर में भी ला सकूं। और मैं जल्द ही मॉक टेस्ट शुरू करने जा रहा हूं, तो आप लोग का मुझे सपोर्ट का ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप लोग इस चैनल में जुड़े रहें ताकि मैं मॉक टेस्ट जल्दी शुरू कर सकूं और जो अपकमिंग एग्ज़ाम है उसके लिए हम लोग तैयारी कर सकें। Thank you so much दोस्तों, एंड बने रहें इस चैनल के साथ और all the best for your upcoming exam. Thank you so much.